Kya CNET exam का सिलेबस चेंज हो गया है? अगर हाँ तो क्या चेंजेस आए हैं? क्या GK रिमूव कर दिया गया है? क्या सिर्फ 12th का ही सिलेबस आएगा? ये सारी बातों का क्लैरिफिकेशन आज के वीडियो में मैं दो, आपको दूंगी। Let's start.
Hello everyone, welcome to Sparkup Classes. This is Suman Yadav.
CNET CNET का जो एग्ज़ाम का सिलेबस है उस पर मैंने कल एक वीडियो बनाई थी और आप कई लोगों ने कहा कि मैम चेंजेस आ गए हैं। आप लोग एब्सोल्युटली राइट हो, वहाँ मेरी गलती है, I am sorry, मैं आपको रिसेंट अपडेट नहीं दे पाई। जो आपका तुरंत का वो निकला हुआ था उसी दिन निकला था सिलेबस में चेंजेस, ठीक है। पहले कुछ और सिलेबस था और अब काफ़ी चेंज कर दिया गया है सिलेबस। तो क्या चेंजेस आए हैं एक बार मैं आपको फिर से बता दे रही हूँ, and I am really sorry for the previous video. उसमें मैंने जो बताया था सिलेबस वो प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग था, इस साल वो वैलिड नहीं है, ठीक है। इस साल क्या सिलेबस है मैं आपको बता दे रही हूँ और ये वीडियो मैं उस वीडियो के कमेंट में भी पिन कर दूँगी ताकि जो नए लोग देखें वो उससे भटके ना, ओके। तो आ, उसमें एडिट तो मैं नहीं कर सकती, I am sorry for that, क्योंकि ये हमारे हक में नहीं होता। जब वीडियो अपलोड कर दो तो उसमें कुछ चेंज कर पाओ, ये हमारे हक में नहीं होता है, ठीक है। तो चेंजेस क्या है एक बार मैं डिस्कस कर ले रही हूँ। आपका GK रिमूव कर दिया गया है, बिल्कुल रिमूव हो चुका है, GK के क्वेश्चंस नहीं आएंगे। और पीसीबी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश और आपका नर्सिंग एप्टीट्यूड आएगा। पीसीबी और इंग्लिश आपके 12th level का पूछा जाएगा और नर्सिंग एप्टीट्यूड तो 12th में है नहीं तो वो बाहर से पूछा जाएगा, पर उसके क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा टफ नहीं होते हैं। आप इसके लिए डायरेक्टली क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो यूट्यूब वीडियोज़ के थ्रू, ठीक है। और ये पूरा आपका 12th level का आएगा, physics, chemistry, biology and English. और इसमें जनरल नॉलेज बिल्कुल भी नहीं है। 11th का सिलेबस रिमूव कर दिया गया है। मैं लाइव प्रूफ के साथ आपको बता रही हूँ। ये आपका इंफॉर्मेशन बुलेटिन का एक पेज है जिस पे ऐसा लिखा हुआ था, इस बेसिस पे मैं आपको बता रही हूँ। मैंने प्रूफ भी आपको दिखा दिया। ये आपको इन्फॉर्मेशन ब्राउचर में मिल जाएगा, इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी जिसे कहते हैं, उसमें ये लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा, एक और बात मैं आपसे कहना चाहूँगी, thank you so much for reminding me students. कई बच्चे ऐसे होते हैं कि अगर कुछ गलत बता दो गलती से या प्रीवियस ईयर का कुछ बता दो जो कि इस ईयर वैलिड नहीं है, ऐसा हमसे भी हो जाता है बच्चों। कभी-कभी ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं कि वो प्रीवियस ईयर का हम बता देते हैं और तुरंत कुछ दिन बाद कुछ चेंजेस आ जाते हैं। उसमें हमारी क्या गलती है बच्चों? अगर प्रीवियस ईयर ऐसा था और दो तीन दिन के अंदर ऐसा हो गया, चेंज आ गए दूसरे, तो कभी-कभी हम लोग उस चीज़ को मिस कर दे रहे हैं, थोड़ी देर बाद हम अपडेट दे रहे हैं। तो ऐसे में कई सारे बच्चे बहुत नेगेटिव कमेंट्स करते हैं जो कि अच्छी बात नहीं है। पर मुझे देख के बेहद खुशी हुई, कल वाली वीडियो पे मैंने जो आपको बोला था वो प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग था, उसके बावजूद भी बच्चों ने बहुत प्यार से मुझे बोला कि मैम ये चेंज हो गया है। बहुत खुशी हुई बच्चों, thank you so much for suggesting that. Okay, ऐसी एक फैमिली होनी चाहिए। ऐसे आपको किसी को भी कमियां अगर उसकी बतानी है ना तो आपको इसी तरह बतानी चाहिए। एज अ टीचर मैं आपको ये गाइड कर रही हूँ कि कभी भी कोई भी अगर कुछ गलत बोल रहा है तो कई बार ऐसा होता है कि उसकी स्थिति ठीक नहीं होती है या उसको उस टाइम नहीं पता होता है, तो आपको उसे ट्रोल करने के बजाय आपको ऐसे ही सजेस्ट करना चाहिए प्यार से। ओके, किसी को भी ट्रोल मत किया करो, this is not good thing.
ठीक है, मुझे आपके कल आप लोग के कमेंट्स बहुत अच्छे लगे जो आप लोग ने मुझे सजेस्ट किए, इसलिए मैंने ये लास्ट में ये वर्ड्स ऐड किए जो कि अपडेट से रिलेटेड नहीं है, लेकिन मैं आपको दिल से थैंक यू कहना चाहती हूँ इतना समझने के लिए। Okay, so this is all about the video. और कोई दिक्कत कोई परेशानी होती है तो आप कमेंट्स में मेंशन करना एंड मैं मेक श्योर करूँगी कि दोबारा ऐसी चीज़ें मुझसे ना हो, मैं इस चीज़ को मैक्सिमम से मैक्सिमम रिड्यूस कर सकूँ। ओके, वैसे मैं करती भी हूँ, कभी कभार हो जाता है, कभी कभार हमारे लिए भी हेक्टिक डे होता है जिसमें हम ध्यान नहीं दे पाते, पर हाँ मैक्स टू मैक्स आपको 99% एक्यूरेसी यहाँ पे मिलेगी, मैं इस बात को इंश्योर करती हूँ। This is all about the video. Thank you for watching. Bye, take care.